वृषभ राशि वाले दोस्तों, ग्रह गोचर के अनुसार वर्ष के अंतिम तीन माह october से लेकर December माह तक आपके लिए महत्वपूर्ण भाग्यवर्धक और लाभप्रद रहने वाले हैं। इस अवधि में फेस्टिवल सीजन भी है। ग्रहों की शुभता फेस्टिवल सीजन को आनंदमय बना देगी। शनि की चाल में यू टर्न आ जाएगा, वक्री अवस्था से मार्गी हो जाएगा। शनि का सीधा चलना घर परिवार, दंपत्य सुख शांति और कार्यस्थल पर पेश आ रही चिंता और परेशानियों से राहत दिलाएगा। करियर में स्थिरता आएगी। बहुत बड़ा बदलाव आपकी इंतजार कर रहा है। वीडियो में विस्तार से इस बदलाव पर चर्चा करेंगे। वीडियो बहुत महत्वपूर्ण रहने वाली है, वीडियो के अंत तक बने रहें। नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर राजेश कालिया हार्दिक स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube channel Akshitastro Master में। मेरे वृषभ राशि वाले दोस्तों, कैसे हो दोस्तों? शुरुआत करते हैं स्वास्थ्य से। गुरु का आपकी राशि पर संचार स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से उत्तम बना हुआ है। october और December माह में राशि स्वामी शुक्र की स्थिति भी उत्तम बनी रहेगी, लेकिन नवंबर माह में शुक्र के सहयोग में कुछ कमी रह सकती है। इस समय फेस्टिवल सीजन का भी जोर रहेगा, इसलिए खान पान पर अधिक ध्यान दें। गुरु का राशि पर संचार मोटापे में वृद्धि कर सकता है। ऊपर से शुक्र के सहयोग में कमी रोग प्रतिरोधक क्षमता में कमी कर सकती है। इसलिए खासकर नवंबर माह में बाहर के मिर्च मसाले, तले, वसा और घी युक्त भोजन से परहेज करें। अपने पेट और पाचन तंत्र का खास ध्यान रखें। पंचम भाव पर राहु केतु का प्रभाव भी पड़ रहा है, इसलिए पेट से संबंधित इन्फेक्शन पैदा कर सकता है। नवंबर माह में साफ सफाई और स्वच्छता की अनदेखी ना करें। अगर जरूरी है तो बाहर का खाना खाएं, नहीं तो परहेज करें। बात करें शिक्षा की तो पंचम भाव पर गुरुदेव की दृष्टि शिक्षा के दृष्टिकोण से उत्तम बनी हुई है। केतु के नकारात्मक प्रभाव को कम कर रही है। october माह शिक्षा के संबंध में मिला जुला रहेगा, लेकिन नवंबर और December माह में पंचम भाव के साथ साथ पंचम भाव का स्वामी बुध भी गुरुदेव की शुभ दृष्टि में आ जाएगा। दोनों पर गुरु की दृष्टि विद्यार्थियों की मेहनत, बौद्धिक योग्यता और ज्ञान का पूरा फल सफलता के रूप में प्रदान करेगी। मेहनत व्यर्थ नहीं जाएगी। इन दोनों माह में विद्यार्थी शिक्षा के क्षेत्र में बहुत अच्छा कार्य करेंगे। बात करें प्रेम संबंधों की तो प्रेमियों के लिए भी october माह से कहीं अधिक नवंबर और December माह काफी सकारात्मक रहने वाले हैं। इन दोनों माह प्रेमी अपने प्रेमी जन के प्रति ईमानदार और निष्ठावान बने रहेंगे। प्रेम संबंध झूठ और फरेब से परे दिखाई देंगे। प्रेम संबंधों में निस्वार्थ निष्ठा, ईमानदारी, पवित्रता और पारदर्शिता देखने को मिलेगी।
गुरुदेव के प्रभाव से प्रेमी अपने प्रेमी जन की भावनाओं और विचारों का आदर करेंगे। बात करें शादीशुदा दोस्तों के दंपत्य जीवन की तो 15 नवंबर तक दंपत्य पर शनि की वक्र दृष्टि कभी कभार परस्पर वैचारिक मतभेद पैदा करने का कार्य करेगी, लेकिन गुरु का शुभ प्रभाव और दंपत्य भाव के स्वामी मंगल द्वारा नीच भंग राजयोग का निर्माण दंपत्य जीवन में मधुरता का भाव बनाए रखेगा। शनि की कुदृष्टि का खास कोई अशुभ प्रभाव देखने को नहीं मिलेगा। ग्रह गोचर के अनुसार जीवन साथी का सुख और सहयोग आपके साथ बना रहेगा। जीवन साथी के साथ कोई नजदीकी यात्रा वगैरह कर सकते हैं। कुल मिलाकर 15 नवंबर तक जब तक शनि की वक्र दृष्टि पड़ेगी, दंपत्य जीवन में छोटी छोटी बातों को तूल देने से बचें। अब बात करते हैं भाग्य, धन, संतान सुख, करियर और आर्थिक दृष्टिकोण से तीनों माह क्या संकेत दे रहे हैं। भाग्य भाव पर गुरुदेव की दृष्टि भाग्य को बल प्रदान कर रही है। भाग्य का सुख एवं सहयोग आपके साथ बना रहेगा। December माह में भाग्य और अधिक मजबूत देखने को मिलेगा, क्योंकि इस माह राशि स्वामी शुक्र भी भाग्य पर संचार करेगा तथा गुरुदेव की शुभ दृष्टि में रहेगा। शुक्र का भाग्य पर संचार भाग्य की प्रबल शक्ति प्रदान करेगा। शुक्र की शुभता से घर परिवार में भाग्य, धन, सुख, शांति और समृद्धि का वास होगा। घरेलू सुखों में वृद्धि के साथ साथ भौतिक सुखों का विस्तार होगा। धार्मिक कार्यों में बढ़ चढ़कर भाग लेंगे। बात करें करियर की तो 15 नवंबर तक कर्म भाव पर शनि उल्टी चाल चलेगा, इसलिए 15 नवंबर तक करियर में उतार चढ़ाव जैसी स्थिति देखने को मिलेगी। अपने कार्यों के प्रति अस्थिरता और असंतुष्टि जैसे भाव देखने को मिल सकते हैं। इससे कार्यों को छोड़ने और बदलने जैसे विचार मन पर हावी हो सकते हैं। इसलिए जब तक शनि उल्टी चाल चलेगा 15 नवंबर तक जल्दबाजी में कोई काम ना करें। बुद्धि विवेक से सोच विचार कर कार्य करें। आप किसी भी प्रकार के कार्य, व्यापार, व्यवसाय या नौकरी पेशा से जुड़े हैं, धैर्य एवं संयम बनाए रखें। 15 नवंबर तक नौकरी पेशा दोस्तों को भी सहकर्मियों और उच्च अधिकारी वर्ग के साथ व्यर्थ के वाद विवाद से बचना होगा। 15 नवंबर को शनि की चाल में यू टर्न आ जाएगा, वक्री अवस्था से मार्गी हो जाएगा। अब शनि का सीधा चलना कार्यस्थल, घर परिवार और दंपत्य सुख शांति के लिए उत्तम रहेगा। करियर में बेहतरीन बदलाव आएगा। अब आपके अपने कार्यों के प्रति बने अस्थिरता और असंतुष्टि जैसे भाव शनि शनि से दूर होते जाएंगे। कार्यों के प्रति रुचि और एकाग्रता बढ़ेगी। सहकर्मियों और उच्च अधिकारी वर्ग के साथ चले आ रहे वाद विवाद भी दूर हो जाएंगे। संबंधों में स्नेह और मधुरता का भाव पैदा होगा।
बाहुबली राहु के लाभ पर संचार से फेस्टिवल सीजन में आर्थिक स्थिति मजबूत बनी रहेगी। आपकी मेहनत व्यर्थ नहीं जाएगी, मेहनत का पूरा फल लाभ के रूप में मिलेगा। राहु का लाभ भाव पर संचार आर्थिक उन्नति, लाभ और सफलता को बल प्रदान करेगा। धन भाव के स्वामी बुध का शुभ गोचर भी धन की स्थिति को मजबूत बनाए रखेगा। नवंबर और दिसंबर माह में बुध का सप्तम भाव पर संचार व्यापार के दृष्टिकोण से उत्तम रहेगा। व्यापार कारक बुध का व्यापार भाव पर संचार व्यापारी दोस्तों को प्रसन्न कर देगा। आपकी राशि के लिए बुध संतान भाव का स्वामी भी है, इसलिए नवंबर और दिसंबर माह में बुध का शुभ गोचर संतान के संबंध में भी उत्तम रहेगा। गुरु की संतान भाव के साथ संतान भाव के स्वामी बुध पर शुभ दृष्टि संतान से संबंधित सुखों में वृद्धि करेगी। 20 october से लेकर दिसंबर माह तक शत्रु स्थान पर मंगल की क्रूर दृष्टि शत्रुनाशक का कार्य करेगी। दिसंबर माह तक शत्रु आपके नियंत्रण में बने रहेंगे। कुल मिलाकर ग्रह गोचर के अनुसार तीनों माह महत्वपूर्ण बने रहेंगे। महत्वपूर्ण ग्रह गोचरीय स्थिति के साथ आप नव वर्ष 2025 में प्रवेश करेंगे, जो नव वर्ष को भी महत्वपूर्ण और लाभप्रद बना देगी। आने वाले समय में कर्मफलदाता शनि आपको सफलता और उन्नति की बुलंदियों पर ले जाएगा, फर्श से उठाकर अर्श तक बिठा देगा। इसलिए जाते जाते कमेंट बॉक्स में शनि की जय जयकार करते जाएं, साथ में लाइक, शेयर, कमेंट्स और सब्सक्राइब करना ना भूलें।